पौड़ी चिले में स्वास्त विभाग ने कोरोना की रोक थाम के लिए सरकार से बूस्टर डोस भीज़ जाने की मांग की है बौड़ी चिले में भी बूस्टर डोस खत्म हो चुके हैं और जिसकारण अब तक चिले में महस 22.6 फिज़ती लोगों को भी बूस्टर डोस लग पाई है और जिनमें से 18 वर्ष से 69 वर्ष तक के लोग शामिल है जबकि कोरोना की नए वेरियंट बीएफ सेवन की भारत में दस्तक होने के बाद से ही स्वास्ट बिभाग के चिंता बढ़ गई है अला कि जले में स्वास्ट बिभाग पहली डोस का लक्षो शत्प्रतिशत पूरा कर चुका है जबकि दूसरी डोस भी 95 फिज़ती लोगों को लक्षो की है लेकिन बूश्टर और प्रकॉशन डोस की धीमी नज़र आ रही है ऐसे रफ्तार को बढ़ाने के लिए प्रकॉशन डोस की मांगा स्वास्ट बिभाग ने सरकार से किये ताकि वेक्सिनेशन को तीजी से पूरा किया जा सके वहीं अपर मुख्या चिकसा अधिकारी रमेश को ने बता कि वेक्सिन मिलते ही छूटे लो प्रकॉशन कंप्लीट है और जो सेक्रिंड रोस थी हमारा उसके साफ एक्ज में और जो बुस्टर डोज है उसमें जो हमारे पास अठारा से जो इन साथ साल तक के जो हमारे टार्गेट थे वो थे तीन लाग चेहली से जार पांसो एक्सट जिसमें से अठातर जाल दोसो सोला को बुस्टर दूर लगा दी भी है जिसका प्रतिसाथ 22.6 परसेंट है तो अजया घूजाओ ग्वारे जिसमें साथ के जुट रोजया शोजया झाल ओास वास पुट अबसे हमारे बुल अधर दूल एचा तो इन साल जारा से ज हमारे जाद को बुट को बुट के जिसका जो हमारे लाग जार पास दो घुट पास, खता है जा स्ब़ारे भी हमारे